नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Samsung A70s mobile में आप यहाँ पे Default App कैसे सेट कर सकते हैं। तो डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन की सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना है, स्क्रॉल करके चले जाएंगे आप सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको ऐप का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये रहा ऐप्स का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको चूज़ Default App का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे आप देख लेंगे जो जो आपकी दो दो या फिर तीन तीन एप्लीकेशन है एक चीज़ को चलाने के लिए, तो आप उस पर ऐसे करके क्लिक कर लेंगे और देख लेंगे आपको यहाँ पे सैमसंग इंटरनेट से आप सर्फिंग करते हो या फिर क्रोम से। तो यहाँ पे मैं क्रोम को डिफ़ॉल्ट कर दूँगी। इसी टाइप से इसको बैक करके बाकी की चीज़ें आप देख लेंगे। तो यहाँ पे मैं इसको क्लिक कर दूँगी और अगर इसको आप ट्रू कॉलर करना चाहते हो या फिर फ़ोन से करना चाहते हो तो यहाँ पे आप इसको ऐसे करके डिफ़ॉल्ट कर दोगे, ठीक है। इसी टाइप से आप और भी चीज़ें देख लोगे। और यहाँ पे आप कॉलिंग किस टाइम फ़ोन से होना चाहिए, फ़ोन से होना चाहिए फिर ट्रू कॉलर से, तो इसको आप यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख लेंगे जो चीज़ आपको डिफ़ॉल्ट करनी है वो डिफ़ॉल्ट कर लेंगे, तो उसी एप्लीकेशन से आपका हमेशा ओपन होगा चीज़। तो इस टाइप से आप यहाँ पे डिफ़ॉल्ट की सेटिंग कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।